तो फ्रेंड्स ये है हमारी rcf की तरफ से IPS 3700, जो एक टॉप के लिए बेस्ट एम्पलीफायर रहने वाली है। हेलो फ्रेंड्स, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में rcf की इस IPS 3700 की एम्पलीफायर का करने वाले रिव्यू, इस एम्पलीफायर की फुल स्पेसिफिकेशन और इसके कनेक्शन के ऊपर बात करेंगे। इस एम्पलीफायर पर क्या चलाए सबसे बेटर रेस्पॉन्स में मिलेगा, टॉप चलाए या फिर बेस, और मैक्सिमम इस एम्पलीफायर पर कितने वाट के बेस या फिर टॉप हम वो चला सकते हैं वो भी जानेंगे। और लास्ट में इस एम्पलीफायर की प्राइस डिटेल क्या रहने वाली है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारी एम्पलीफायर का लुकिंग हमको कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये एम्पलीफायर बाकी के एम्पलीफायर के मुकाबले काफ़ी अलग डिज़ाइन में देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप इसका rcf का ब्रांडिंग देख सकते हो और यहाँ पर इसका मिल जाता है पावर ऑन ऑफ का स्विच, जो यहाँ पर आप देख सकते हो एक स्टार्ट टू पुश वाला स्विच है, यानी नॉर्मली पुश करते ही स्टार्ट हो जाता है। बाकी एम्पलीफायर में काफ़ी हैवी स्विच देखने को मिलते हैं, लेकिन इसमें इस टाइप से नहीं है। यहाँ पर हमें इसकी IPS 3700 मॉडल देखने को मिल जाता है। हीट सिंक के लिए यहाँ पर आप ग्रिल की क्वालिटी देख सकते हो, जो यहाँ पर अपनी एम्पलीफायर के डिज़ाइन के हिसाब से रखी गई है। और यहाँ पर इसके मिल जाते हैं दो गैन के नॉब। उसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स आप इसके इंडिकेटर भी देख सकते हो। अब फ्रेंड्स बात करते हैं हमारे इस एम्पलीफायर के बैक पैनल की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप इस एम्पलीफायर का बैक पैनल देख सकते हो। यहाँ पर इसके हीट सिंक के लिए दो यहाँ पर आप डीसी फैंस देख सकते हो, जो हाई फोर्सेस वाले फैन है जो एम्पलीफायर की कूलिंग रखते हैं। यहाँ पर इसका इनपुट सेक्शन मिल जाता है, जो आप एक्सएलआर के अंदर देख सकते हो, मेल फीमेल के अंदर। उसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सेंसिटिविटी और यहाँ पर आपको मोड है जो यहाँ से आप सेलेक्टेबल रहते हैं ले सकते हो, स्टीरियो, पार्लर और ब्रिज मोड। और यहाँ से इसका मिल जाता है मेन आउटपुट, जो यहाँ पर आप न्यूट्रिक स्पेकॉन के अंदर देख सकते हो, चैनल एक और चैनल दो के लिए। उसके अलावा यहाँ पर आपको मिल जाता है रीसेट का ऑप्शन और मेन पावर की सप्लाई केबल, जो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स ये है हमारी इस एम्पलीफायर का बैक पैनल। अब बात करते हैं इस एम्पलीफायर के स्पेसिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं इसके मॉडल की। तो मॉडल IPS 3700 रहने वाला है, यानी IPS सीरीज से rcf की एम्पलीफायर रहने वाली है। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो एट ओम्स के अंदर बारह सौ वाट का आउटपुट पर चैनल से हमें निकाल कर देती है। फोर ओम्स के अंदर पंद्रह सौ वाट का आउटपुट पर चैनल से रहता है। टू ओम्स के लिए फ्रेंड्स ये हमारी एम्पलीफायर स्टेबल नहीं है। ब्रिज मोड की बात करें तो एट ओम्स के अंदर आप तीन हज़ार वाट तक आउटपुट दे सकते हो एक चैनल पर। और यहाँ पर इसके एस एन आर की बात करें तो सौ डी बी का रहने वाला है। डैम्पिंग फैक्टर यहाँ पर पाँच सौ का रहने वाला है। और क्लास की बात करें तो इस एम्पलीफायर के अंदर क्लास एस का सर्किट यूज किया गया है।
टीएसडी है वो इस एम्पलीफायर की 0.05% रहने वाली है जो एट ओम्स पर है, और वेट है इसका 16 केजी का रहने वाला है। तो फ्रेंड्स ये है इस एम्पलीफायर की स्पेसिफिकेशन। यहाँ पर फ्रेंड्स पावर के हिसाब से देखें तो काफ़ी बेटर एम्पलीफायर है। इस एम्पलीफायर पर आप टॉप और बेस दोनों भी चला सकते हैं क्योंकि इसका सर्किट है वो क्लास एस का भी हमें देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स इस एम्पलीफायर पर बेस की बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप इसके लिए 3000 वाट तक का कोई भी बेस यहाँ पर आप लेकर चला सकते हो। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं rcf 8028 की बात करें जो 3000 वाट का पैसिव बेस है तो वो लेकर चला सकते हो। एक एम्पलीफायर पर एक बेस चला सकते हो ब्रिज मोड के अंदर। या फ्रेंड्स आप इस एम्पलीफायर टॉप और लाइन रेज भी है वो बड़े आराम से चला सकते हो। यहाँ पर फ्रेंड्स आप इस पर 4 ओम्स के अंदर 1500 वाट तक का लोड दे सकते हो, यानी 1200 वाट या 1300 वाट तक का टॉप है तो बड़े आराम से चला सकते हो। या फिर आपके पास 700 वाट का लाइन रेज है 8 ओम्स का तो वो भी इस एम्पलीफायर पर चला सकते हो। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इस एम्पलीफायर के प्राइस की, तो प्राइस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर रहा हूँ, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे अगले नेक्स्ट वीडियो में।